मैं हूँ सूरज सुकला हूँ और आप देख रहे हैं सारा समय लाइब टीबी का खास फ्रोग्राम चौपाल जैसा कि पंचाइट चुनाओं का दौर चल रहा है तमाम गहमा गहमी की बीद माहौल गरम है वोटर भी इस फिराक में है कि 5 सालों में क्या विकास हुए है विकास की मुद्दे वोट करने के मूड में है नया परत्यासी चाहँ रहा है नय चेहरे तमाम सारे मैडान में उतर चुके हैं ऐसे में बदा सवाल है कि हमेशन सत्ताक विरोध रहा है ऐसे में बड़ा सवाल है कि क्या सत्ता की वापसी पुना होती है या फिर कोई नया चेहरा चुना जाता है इसी सब मुद्धोग लेके हम पहुचे हैं उचा हाथ देहाथ ग्राम फंचायत में जहां पे हम लोगों के बीच एक चौपाल का एक्रम लगा रहे हैं लोगों से जाने की वास्तों में विकास हुआ है या नहीं और लोगों के मं में क्या है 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 की पुछे हैं पुछेउट में बीकास वाई जाना चाहें कर नहीं या भूब हुआ कि घायें जाता जास पांगे अधुए नलकोर म हमाइसे का कुछ ऐसे विकास कारी होंगे जो है नहीं हुए है उनको होना जरूरी है हाँ उनका होना जरूरी जेसे कौन से काम है जो सरकारी योजनाए है क्या योजनाओ कर लाब जो है जरूवत मंदो को मिला है तो इस बार आप क्या चाहते हैं चुराओं में आपके यही परधान चुनना चाहते हैं कौन सा परधान यही पुराने वाले परधान यह दूसरे परधान चुनना चाहते हैं नहीं यही वाले धरा जादो प्रद्धान का गाउं यहां पर हम चौपाल का इक्वावर का विकास हुआ और ग्रामीड इस पंचायच चुनाओं में क्या चाहते हैं तो सबसे पहले एक दादा हैं दादा सुरुआत करते हैं दादा क्या नाम है आपका हमारी जग्दीश प्रशाल नाम है यही के रहने वा हुआ हमारे यहां बहुत कम भीकास हुआ है इधर गाउं में नाली नहीं बनी गाउं पूरा परिशान है और ना कोई प्राइमरी स्कूल यहां पर है बच्चों के पढ़ने के लिए किलो मीटर के दिन में कोई स्कूल नहीं यानि आपका कहने मतलब जो मूल भूत मतलब सु खुले मन से प्रयोग करता है तो इस चुनाओं में आप क्या चाहते हैं बदलाव चाहते हैं यहीं रहने वाले हैं तो आपके दूलीपुर में उचाहाद का ही गाउन है दूलीपुर में क्या विकास हुआ दूलीपुर में से कुछ नहीं विकास हुआ नाली वाली खरिंजा रास्ता कोई सही है नहीं इसी तरे एक समेश्या है अधिकतर तो नाली खरिंजा के बगल में कोई नहीं है पानी की बड़ी दिक्कत होती है अगर पानी नापदान से निकलता है तो हम लोग बाल्टी से ब जाहते हैं यहीं नाली यहीं चीज के लिए वहीं चाहते हैं कि नाली बरा जार्टी बनॉप anchis खरिंजा आ IT यहीं चीज बनुआ है परधान जी हम हम चाहते हैं ऑविकतुने खरिं ड़ोвे सफालों में कुछ बहु कुछ भी नहीं उंब सर आप लोग नहीं जंता का आ कि मेरे गाना आया था कि rendre कुछ आवा है अको सुनाते। एक गाना मेरे धराज भीया जी का है बहुत प्यारा सोंग है आपको हम सुनाते हैं एक लाइन सुना एका का भूली न जई हा जमकी एका कमते दान करी हा एको न वोटो जी यान करी हा दीहाया सिर्वादितनिका रखी हा धेयान धानी राजी या दो के बनाई हा भाईया अब किति सरी बारे पारे धान बिरिंदर कुमार यादो पिपरहा उंचे हार देहाद दी जी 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 हमारे हाँ उंचे हार देहाद में बहुत सारे काम हुए जैसे रोड बनवाई गें कम से कम 36 से 40 रोडें और दो-दो पानी टंकिया लगी हुई है प्रती घरों में कम से कम सब के घरों में पेजल बेवस्था उपलब्ध है पानी टंकी हो द्वारा और कम से कम पिछले पंच वर्षी में जो हमारे पास थे योजनाय सरकार की हैं उसमें 1400 रेजिस्टेशन प्रधान द्वारा कराए गए जिनमें से 1200 लोगों का पैसा भी 3300 स्वास्त का आया और इन्होंने 101 सैकल का वित्रण भी कराया जिसमें कुछ सैकलियों का भी वाकी है अचार संगीतार लग जाने की वज़ा से नहीं मिल पाई है उनको भी भाग द्वारा इसके बाद दिया जाएगा प्रधान द्वारा और सारी योजनाय हैं जो सडक हैं इंटरलाकिंग ब्योस्ता है और सारी योजनाओं का जो आपके यहां पेजल ब्योस्ता है और पेंसन योजना हैं ये सब भी बहुत ज्यादा स्जादा हो गए हैं जिसके पिछले पंचवर्सिक देखते हुई अभी बहुत ज्यादा सज्यादा हैं और सारी योजनाए हैं जो हर गली और हल महले तक नालिया में ही को सारी पक्की हो गई हैं हमारे हां जितनी ज्यादा ज्यादा गड़बर थी और यही तरह लाइट की व्यवस्था भी सुधा तो द्वारा वह भी निशुल्क है उचाहर देहात के लिए इसी तरह के और सारी व्यवस्थाएं हैं जो भी आदी चल लहीं हैं जो कार अभी बाकी हैं वह भी चल रहे हैं तो क्या आपको क्या लगता है कि यह पंचाज चुड़ाओ जो चल रहा है इसमें आप बदलाओ च चाहते क्योंकि हमारे यही परधान हमसे अच्छे हैं बहुत सारे अच्छे बहुत लोगों को पसंद आते हैं क्योंकि 12 बजे रात में अगर एक बजे रात में फोन किया जाए तो यह वरतमान में उहां पहुंचने के लिए तैयार है मैं हूँ सूरज सुकला हूँ और आप देख रहे हैं सारा समय लाइब टीवी का खास प्रोग्राम चौपाल